Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ मैं अपनी वीडियो शुरू करती हूँ हर रोज़। तो मेरा टॉपिक आज आपके साथ बात करने का, ये tulsi ji को आप winter में कैसे केयर करोगे कि आपकी प्लांट हेल्दी रहे, आपके प्लांट की जो पत्तियाँ हैं वो नहीं गिरे। तो कुछ टिप्स है जो आप अगर फॉलो करोगे तो बहुत ही ईजी टिप्स है जो आप फॉलो करोगे तो आपकी tulsi ji बहुत ही अच्छी और हेल्दी रहेगी और इसकी पत्तियाँ भी नहीं गिरेगी, इस पर इंसेक्ट भी नहीं लगेंगे। तो बहुत ही इजी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को फुल देखिए और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करती हूँ वीडियो। तो टिप्स नंबर वन है फ्रेंड्स, इसकी वाटरिंग, क्योंकि tulsi की जो प्लांट है उसकी मिट्टी थोड़ी सी मॉइस्ट रहना चाहिए हमेशा ही। बरसात में क्या होता है, अपने आप ही इसमें जो मॉइस्चराइज़र बना रहता है तो आपको उतना ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जब winter आती है, ड्राई होती है, तो आपको क्या करना पड़ता है, आपकी प्लांट अगर ग्राउंड पे लगाया हुआ हो तो भी आप चेक करके, पॉट पे लगाया हुआ हो तो भी आप चेक करके इसकी जो इसे वाटरिंग करते रहिए रेगुलरली, ठीक है। दो बार या फिर बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाए बार बार तो आप तीन बार भी वाटरिंग कर सकते हो। पहली बात गई है इसकी वाटरिंग के ऊपर। वाटरिंग आप ध्यान से करो तो आपकी प्लांट अच्छी रहेगी। दूसरी बात है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ठंडियों में आपके प्लांट्स पे अगर बहुत ज़्यादा फॉग गिरती है तो tulsi ji की जो पत्तियां हैं वो पीले होके गिरती रहती है। इसलिए आप हमेशा ही ध्यान रखना, अगर बहुत ज़्यादा फॉग आपके यहाँ गिरती हो, बहुत ज़्यादा कोहरा गिरती हो आपके यहाँ, तो आप अपने प्लांट को शेडी में रख दीजिए, यानी कि अगर पॉसिबल हो सके तो बारंदा या फिर आप थोड़ी सी इंडोर कर लीजिए रात को, या फिर आप अपने प्लांट के ऊपर एक ग्रीन नेट की लगा दीजिए या फिर ग्रीन नेट के नीचे आप अपने प्लांट को ले जाइए। तीसरी बात है फ्रेंड्स, इसकी जो फर्टिलाइज़र है, ठीक है, तो इसको आप क्या करोगे, रेगुलरली जो खली का पानी मैं देती रहती हूँ अपने प्लांट को, तो प्लांट बहुत ही हेल्दी भी रहती है और प्लांट अच्छी रहती है। इसकी लीव्स भी बहुत ही एकदम येलो कलर की नहीं होती इसको, क्योंकि इसको एकदम बहुत अच्छी न्यूट्रिशन मिलती रहती है। तो खली का पानी आप इस पर यूज़ कर सकते हो। और फिर जाती हूँ फ्रेंड्स इंसेक्ट के लिए, क्योंकि ड्राई सीजन में क्या होता है, जो फ्लाइज माइट्स है वो हवा में उड़ता रहता है, तो आपके प्लांट में बहुत ही जल्दी आपके प्लांट में बैठ जाती है। तो आपको क्या करना है, आपके प्लांट्स पे रेगुलरली नीम ऑयल का स्प्रे रेगुलरली ही करना पड़ेगा, ताकि जो फ्लाइज है वो ना बैठे। अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो सोप वाटर का इस्तेमाल आप कर सकते हो और उसके आप नीम ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हो, स्प्रे कर सकते हो। चौथी बात बात है फ्रेंड्स, आप चौथी टिप्स है, आप अपने प्लांट को शावरिंग बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब फॉग गिरती है तो पत्तियाँ एकदम गीला रहता है और इंसेक्ट क्या होता है, ड्राई के कारण, ड्राई सीजन के कारण इंसेक्ट हवा में घूमता रहता है और आपकी जो पत्तियाँ हैं उस पर बैठ जाती है। तो आप क्या करोगे, आपकी पत्तियों को एकदम एक अच्छा सा शावर दे देना, ठीक है। मॉर्निंग को एकदम जब बहुत ज़्यादा ठंड रहे तो तो नहीं शावर करना, जब नून की टाइम हो, जो थोड़ी सी एक हल्की धूप रहे तो आप अपनी प्लांट को पूरी तरह से शावरिंग दे दो। तो इससे आपकी जो पत्तियाँ हैं वो भी धुल जाएँगे और आपकी जो प्लांट है बहुत तरोताज़ा उस लगेगा देखने में भी, ठीक है। ये गई चौथी बात। पांचवी टिप्स है फ्रेंड्स, आप अपनी प्लांट की जो जो भी अगर बहुत जल्दी बहुत दिनों तक आप अपनी प्लांट को चलाना चाहते हो तो आप आपके देखो ये जो इस पर जो फ्लावरिंग मंजूरी निकल आई है, आपको दिखाती हूँ। ये जो मंजूरी निकल आई है इसको आप तोड़ दो। लॉन्ग लाइफ के लिए आप इस, आपको इसके, इसको तोड़ना ही पड़ेगा, ठीक है। हमारा तो ग्राउंड पे लगाया हुआ है, बहुत ज़्यादा tulsi की प्लांट है। यहाँ ये मेरी बैग जो पीछे घर के पीछे मैंने लगाया हुआ है, घर के सामने भी बहुत सारा है। तो हमारा तो ग्राउंड पे ही लगाया हुआ होता है, तो उतना ज़्यादा मैं उसको नहीं फेंकती। तो आपको क्या करना है, अगर बहुत लॉन्ग चलाना चाहते हो आप अपनी प्लांट को तो इसकी जो मंजूरी है उसको आप तोड़ते रहना, ठीक है। तोड़ते रहने से क्या होता है, ये अपनी लाइफ साइकिल को साइकिल को फिर से शुरू करती है न्यू से। अगर बीज आ जाए और बीज एक बार पक जाए तो प्लांट क्या करती है, अपने आप को ऐसे ड्राई, अपने आप को ड्राई करने लगती है, क्योंकि उसको लगता है, प्लांट को लगता है कि वो उसका लाइफ साइकिल ख़त्म हो गया। इसलिए आप क्या करोगे, इसकी जो मंजूरी है इसको आप हमेशा ही ध्यान से इसको तोड़ते रहना। मेरी एक भी मंजूरी नहीं है अभी, सबको मैंने तोड़ के फेंक दिया। और फ्रेंड्स, आप जो भी ख़राब पत्तियाँ आप देखोगे मंजूरी के साथ साथ सभी पत्तियों को आप तोड़ते रहना, ठीक है। तो आपकी प्लांट की, प्लांट पे अगर इंसेक्ट या फिर कोई भी रोग लग भी गया तो वो दूसरी आपकी प्लांट की पूरी प्लांट पे ना फैला सके अपने, ठीक है। तो इसलिए आप ऐसा कर, अगर करोगे, इसको जो फाइव टिप्स मैंने बताई आपको, अगर आप ऐसा करोगे तो आप अपनी tulsi के प्लांट को आप बहुत हेल्दी रख सकते हो, ग्रीन रख सकते हो और पूरी winter में आपके प्लांट में पत्तियों से भरा रहेगा। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे या फिर कोई भी क्वेश्चन आपके मन में रह गई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। और मेरे वीडियोस को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए, winter का मज़ा लीजिए, अपने चारों तरफ ग्रीन बनाइए। इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। Thank you.